Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa Ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में मेथी की मठरी की रेसिपी लेके आए हैं, जिसे हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताएंगे और इसे आप काफ़ी लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं और ये हेल्दी भी बहुत होती हैं। चाय के साथ और जब भी छोटी-मोटी भूख लगे तब भी आप ये बना के जो है खा सकते हैं। स्टोर करके रखिए, तब ट्रैवलिंग में भी ले जा सकते हैं और ये बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी क्रिस्पी बनी है। हम आपको तोड़ के भी बता देते हैं। ये देखिए बहुत ही आसान से टूट रही है। तो चैनल को अब तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और बेल प्रेस करना मत भूलिए। तो यहाँ पे मैंने यहाँ मेथी ले ली है। मेथी की भाजी आना शुरू हो चुकी है। तो इस तरह से मेथी को जो है हम इसके पत्ते अलग कर देंगे। तो मेथी को जो है हमने साफ़ कर लिया है। इसे हम साफ़ पानी से धो के ले लेंगे। बहुत सारा पानी लीजिए, फिर मेथी को उसके अंदर डालिए, फिर ऊपर ऊपर से मेथी को ले लीजिए। इस तरह से मेथी धोने से इसमें मिट्टी बिल्कुल नहीं आती है। तो यहाँ पे हमने ले लिया है आटा। तो आटा हमने यहाँ पे गेहूं का लिया है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा बीच में जगह कर लेंगे ताकि मसाले बहुत ही आसान से ऐड कर सके। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, थोड़ी सी हम डाल देंगे हल्दी और एक पिंच के करीब हम यहाँ पे हींग डाल देंगे और अजवाइन को जो है इस तरह से रब करके डाल देंगे। अजवाइन टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। गरम मसाला डाल देंगे और यहाँ पे डाल देंगे बेसन। हम इसके अंदर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालने वाले हैं जिससे जो है फ्रेंड्स ये methi mathri कड़वी बिल्कुल नहीं होगी। तो थोड़ा सा मोयन के लिए तेल डाल दिया है और यहाँ पे डाल देंगे दही। यही वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है, तो दही डालने से कड़वी नहीं लगेगी। तो ये हमने मेथी को जो है बहुत ही अच्छे से धो के ले लिया है और इसे हम बारीक बारीक काट के ले, ले लेंगे। इसमें डंठल बिल्कुल नहीं रहना है, डंठल रहेंगे तो फिर आपको पूड़ियाँ वगैरह बेलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अब हम इस आटे के अंदर इस मेथी को जो है डाल देंगे और हाथों से बहुत ही अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे। फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका थोड़ा सा हार्ड आटा गूंद के रेडी कर देंगे। ज़्यादा सॉफ्ट आटा मठरी का जो है नहीं गूंदना है आपको, थोड़ा सा हार्ड गूंदेंगे तो बहुत ही अच्छी आपकी मठरी बनेगी। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हमने ये आटा गूंद के जो है रेडी कर दिया है। इस पे तेल लगा के थोड़ा सा इसे चिकना कर देंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए फ्रेंड्स।
अब हम यहाँ पे थोड़ा सा डो उठा लेंगे और इसकी बना लेंगे लोई। आप चाहें तो छोटी-छोटी पूड़ियाँ बना के इस टाइप से भी बना सकते हैं। हम आपको शॉर्टकट वाला तरीका बताते हैं। अगर आपके पास फ्रेंड्स कटर हैं तो आप अलग-अलग डिज़ाइन के कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे पास ये तीन टाइप के कटर हैं। तो इस तरह से पहले मैंने एक रोटी जैसे बेल लिया है। अब हम इस तरह से कट लगा लेंगे। इस टाइप के डिज़ाइन डिज़ाइन वाले मटरी रहेगी तो फ्रेंड्स बच्चे जो हैं बहुत ही आसान से खा लेते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती हैं। अगर आपको लगे कि मेथी बहुत ही ज़्यादा कड़वी है तो आप जो हैं मेथी को एक बार बॉयल करके भी ले सकते हैं। बट सीज़न की मेथी जो रहती है फ्रेंड्स वो कड़वी नहीं रहती है। अनसीजन में जो मेथी यूज़ करते हैं वो कड़वी रहती है। तो इस तरह से हम इसके अंदर होल कर देंगे फोक की हेल्प से। अब हम इसके पास का एक्स्ट्रा डो जो है हम सारा निकाल देंगे। तो इसी तरह से हम हमारी सारी जो है मटरी बना के ले लेंगे। तो ये देखिए, ये हार्ट शेप है, स्टार है, फ्लावर है, तो तीन शेप है। तो इसी तरह से हमने बना के रेडी कर ली है। अब हम यहाँ पे तेल को कर देंगे गरम और तेल जो है हमारा बहुत ही अच्छे से गरम हो चुका है। ज़्यादा गरम तेल नहीं रहना है फ्रेंड्स। तो अब हम गैस की फ्लेम को थोड़ी सी मीडियम कर देंगे ताकि अंदर से अच्छे से पक सके। ऐसे हमने पतली ही बनाई है तो पतली बनाने से फ्रेंड्स वो बहुत ही क्रिस्पी बनती हैं। तो ये लीजिए, बहुत ही झटपट हमारी मटरी जो है फ्राई होके निकल चुकी है। हमने इसमें लाल मिर्ची ऐड करी है, इसके लिए इसका कलर जो है इस तरह से आपको दिख रहा है। तो सेम प्रोसीजर से हम हमारी सारी मटरियों को जो है इस तरह से फ्राई करके ले लेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो अब तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फ्रेंड्स चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, बेल प्रेस कीजिए, ये टोटली फ्री है फ्रेंड्स। तो इसी तरह की इजी इजी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।